तो भाई लोग इस स्टोरी की शुरूआत होती है नौडात्री से कि अधिया नंदी नंदी तमेधी निविश्वविनोधी नंदनते इस देश में नौडात्री की फेस्टिबल बड़े हैं कि धूंदामों से मना जाती है खास करके तो कोलकत्ता जैसे पर क्या है ना हम वहां पे तो जा नहीं सकते तो क्यों ना हमने सोचा कि इस बार अपने गाउं का नौडात्री के दर्सन आप सभी को करवाया जाएं यू तो अकेला भी अकसर गिर के समल सकता हूं मैं तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता तो चलने से पहले लेकिन एक मुसीवात आपड़ी जिस मुसीवात का नाम था बारिस काफी तेज बारिस हुई लगभग लगभग आदे घंट 45 मिनट तक मगर जो बारिस थी वो रुकी लगभग लगभग आदे घंट 45 मिनट के बाद बारिस की रुकने के बाद हमने अपनी जर्णी को फिर से कंटिनू किया और हम अस्टमी के दिन अपनी जर्णी को सुरुवात कि लगभग 5 मिनट के बाद हम अपने गाओं की मंदिर के तरफ पहुच गये और वहां पर पहुचने के बाद देखा कि जो लोगों की संख्या थी वो काफी कम थे मगर सरधालेओं की कोई कमी नहीं थी कोई एक तरफ धीप जला रहा था तो कोई मंदिर का फिर क्या था हमने अपना मोबाइल निकाला शुरू कर दिया सूट करना झाल कि हमारे हैं क्या है ना सहारा के दिन मुर्ति का बिसर्जन नहीं होता है और हमारे मुर्ति के बिसरजन पूर्णीमा के दिन होता है जो कि दसाहरा से लगवक्त तिन दिन बाद होती है तो इस कारण यह भीर की कमी थी आपको मैं बता दूँ कि वहाँ पे काफी ज्यादा देर ठारने के बाद लगवग लगवग हमने वहाँ पे एक घंटे बिता और एक घंटे बिताने के बाद हमने फिर से डिसाइड किया कि अभी यहां से चलते हैं क्योंकि काफी मैं अ मैं अद्राने कि अ सकतो दो झाल झाल